बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, उम्मीद है आप ठीक होंगे। अच्छा, आज हमने डिस्कस करना है Schachter Singer theory को। अच्छा, Schachter Singer theory को जो है वो आप डिफरेंट तरीकों से प्रोनाउंस कर सकते हैं, जैसे आपको इजी लगे वैसे ही कर लीजिएगा। मैं इसको Schachter Singer theory पढ़ता हूँ, ठीक है जी। अच्छा, थेरीज हम जो पिछली थेरीज भी हम पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने cannon bard theory को भी पढ़ा था, उसके अलावा उससे पहले जो हमने वो james lang theory पढ़ी थी इमोशंस की, एवोल्यूशनरी theories of emotions पढ़ा है। तो Schachter Singer theory जो है वो बेसिकली, अच्छा, पहली थेरीज में हमने यही डिबेट की थी कि इमोशंस कैसे बनते हैं, क्योंकि बेसिकली theories of emotions बताती ही ये हैं कि दो तीन चीजें इसमें इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिए। तीन चार कॉन्सेप्ट हैं, अगर आपको क्लियर हो गए तो आपको थेरीज आ जाएंगी। सबसे पहली कॉन्सेप्ट क्या है, कोई भी इवेंट सिचुएशन होती है किसी भी इमोशन के लिए। दूसरा, फिर किसी भी इमोशन के लिए ये भी जरूरी है कि फिजिकल चेंजेस आती हैं कोई बॉडी में, फिर उसके बाद जो है वो इमोशंस बनते हैं, कॉग्निशन इन्वॉल्व होती है, आप सोचते भी हैं इवेंट के बारे में। तो ये चार पांच कॉन्सेप्ट जो हैं वो आपने किसी भी थ्योरी को पढ़ते हुए याद रखने हैं। जिस तरह मैं थोड़ा सा पिछला ओवरव्यू दूंगा अगर आप इंटरेस्टेड हैं चीजों को सीखने में। जिस तरह james lang theory जो थी उसमें हमने पढ़ा था कि कोई भी इवेंट या सिचुएशन होती है, उसके बाद जो है वो फिजिकल चेंजेस आती हैं बॉडी में, और उसके बाद जो है वो इमोशंस पैदा होते हैं। तो ये जेम्स लैंग ने कहा था। अब उसके बाद cannon bard ने क्या कहा, उन्होंने कहा ऐसे नहीं होता, बल्कि सबसे पहले कोई इवेंट होता है, उसके बाद फिजिकल और इमोशंस सेम टाइम में आते हैं, फिजिकल चेंजेस और इमोशंस जो है वो सेम टाइम में आते हैं। जबकि Schachter Singer ने कहा, उसने कहा नहीं, सबसे पहले कोई इवेंट होता है, फिर फिजिकल चेंजेस आती हैं बॉडी में, फिर इंसान जो है जिसके साथ कोई इवेंट या सिचुएशन हुई हुई हो वो उस इवेंट या सिचुएशन को एवेलुएट करता है, उसके बारे में सोचता है। सोचने से मुराद है उस उस उसके जानने की कोशिश करता है कि बेसिकली ये इवेंट या सिचुएशन है क्या जिसकी वजह से फिजिकल चेंजेस आई हैं। और जब वो उनको एवेलुएट कर लेता है, उसके बारे में, इवेंट के बारे में जान लेता है कि जिस वजह से फिजिकल चेंजेस बॉडी में आई थी, then जो है वो इमोशंस उस हिसाब से प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, ये मैं आगे चल के जब पढ़ूंगा तो आपको इजीली समझ आ जाएगी कि ये एवेलुएशन का क्या चक्कर है इस सारे प्रोसेस में। अच्छा, इस theory, this theory is also called two factor theory. इस थ्योरी को टू फैक्टर थ्योरी भी कहा जाता है। This is very important for examination point of view, ये आपने याद रखना है इसको, क्योंकि ये अक्सर औकात पूछ लिया जाता है कि टू फैक्टर थ्योरी किसको कहा जाता है। ठीक हो गया जी, किस थ्योरी को कहा जाता है। According to this theory first physical changes occur in the body. ठीक है, सबसे पहले क्या होता है, फिजिकल चेंजेस होती हैं बॉडी के अंदर ड्यू टू एनी सिचुएशन, किसी भी सिचुएशन या इवेंट की वजह से। Then person tries to know the reason of this change, तब जो है वो जो इंसान है जिसके साथ कोई सिचुएशन हुई हुई होती है, कोई इवेंट हुआ हुआ होता है, वो इन फिजिकल चेंजेस को एवेलुएट करने की कोशिश करता है, उनकी रीजन को जानने की कोशिश करता है, ठीक है, और इंटरप्रेट द सिचुएशन, या वो उस सिचुएशन को इंटरप्रेट करने की कोशिश करता है। उसके बाद क्या होता है, जब इंटरप्रिटेशन कर लेता है, after understanding it emotion arise, तब जो उनकी उसकी अंडरस्टैंडिंग होती है उस सिचुएशन की, उस इवेंट को जब एवेलुएट कर लेता है तो उसकी बुनियाद पर उसके जो है वो इमोशंस बनते हैं। मसलन अब मैं आपको बताता हूं in shortly, in short, after interpretation of the environmental cues person give the meaning to his or her emotion. जब वो देख लेता है एनवायरमेंटल क्यूज, एनवायरमेंटल क्यूज क्या हो सकता है, वो कोई भी इवेंट, कोई भी सिचुएशन, ठीक हो गया, तो क्या होता है उसके बाद उसको इमोशन बनता है। For example, if a person person's heart, यहाँ पे ऐसा है, person's heart starts beating fast, अगर किसी शख्स का जो दिल है वो तेज तेज धड़कना शुरू कर दे, अब ये क्या हो गया, फर्स्ट फिजिकल चेंज आ गया, ठीक है। The person tries to understand why it is happening, अब इंसान जो है वो कोशिश करता है कि ये क्यों तेज तेज धड़कना शुरू हुआ है, उसको जानने की कोशिश करता है। ये क्या हो गया, एवेल्युएशन ऑफ द इवेंट, ठीक है, tries to know the reason of this change, यानी वो दिल का धड़कना शुरू हो गया ना, तो इंसान क्या है, इंसान जो है वो पर्सन ट्राइज टू अंडरस्टैंड, जानने की कोशिश करता है वो शख्स, व्हाई इट इज हैपनिंग, ये क्यों हो रहा है, यानी क्या हो रहा है, दिल क्यों तेज तेज धड़क रहा है, और why the heart is beating fast, या दिल का धड़कना क्यों तेज हो गया है। If he see a dog, तब उसको पता चलता है कि अगर तो मैं उसने कुत्ता देखा हो सामने या कोई खतरनाक चीज हो, then the feeling of fear will arise in the person. तब क्या होगा, अब उसने ये जान लिया कि सामने कुत्ता है, मेरा दिल तेज तेज धड़का इसलिए है क्योंकि सामने कुत्ता है, तो क्या होगा, इंसान के अंदर जो है वो फियर की फीलिंग्स पैदा हो जाएंगी। बट लेकिन if person see his or her girlfriend और बॉयफ्रेंड, लेकिन उसका अगर वो देखे कि यार मेरा दिल तेज तेज धड़का इसलिए है, वो इवेंट को या उस चीज को इवैल्यूएट करने की कोशिश करे, जानने की कोशिश करे, और उसको पता चले कि यार सामने मेरा गर्लफ्रेंड है या मेरी बॉय मेरी गर्लफ्रेंड है या मेरा बॉयफ्रेंड है, एक लड़की सोचती है, then feeling love, feeling of love would be trigger. Got my point? यानी कोई भी इवेंट हो जाता है तो इंसान उस इवेंट को सोचने की कोशिश करता है। अगर मेरा दिल किसी चीज को देखकर तेज तेज धड़कना स्टार्ट कर देता है, अगर मेरी बॉडी में ट्रेम्बलिंग स्टार्ट हो जाती है, then I will start to understanding, मैं सोचने की कोशिश करूंगा, मैं जानने की कोशिश करूंगा कि मेरा दिल तेज तेज धड़कना क्यों स्टार्ट हुआ है। ये नहीं होगा कि मेरा दिल तेज तेज धड़केगा तो मैं कहूंगा जी ये फियर है ना, आपको कैसे पता? जरूरी तो नहीं दिल हमेशा फियर में ही तेज तेज धड़कता है। तो क्या होगा, Schachter Singer ने कहा, उसने कहा जब आप किसी भी इवेंट का सामना करते हैं, किसी भी सिचुएशन का सामना करते हैं, देन आपकी बॉडी में चेंजेस आती हैं, देन जो है आप उन चेंजेस को, उस इवेंट को इवैल्यूएट करने की कोशिश करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि भाई मेरा दिल तेज तेज धड़कना क्यों स्टार्ट हुआ है, मेरा सांस क्यों तेज हो गया है, और मेरी बॉडी में ट्रेम्बलिंग यानी कपकपाहट क्यों हो रही है। तब आप उस चीज को जानने की कोशिश करते हैं। और जब आप ये जान लेते हैं, मतलब मैंने जान लिया कि सामने जो है वो कुत्ता खड़ा है, इसलिए मेरा दिल तेज तेज धड़कना स्टार्ट हो गया है, मैंने सिचुएशन को एवेलुएट कर लिया, तब मेरे, देन मेरे अंदर जो है उस एवेलुएशन की बेस पर इमोशंस क्रिएट होंगे, यानी फियर क्रिएट होगा। लेकिन मेरा दिल तेज तेज धड़कना स्टार्ट हो गया और मेरे अंदर जो है वो अजीब सी कैफियत आ गई, बॉडी चेंजेस आना शुरू हो गई, कपकपाहट शुरू हो गई, पसीने आने शुरू हो गए, या और तरह की, जिस तरह आप अपनी गर्लफ्रेंड को देखते हैं तो आपके अंदर एक वो अजीब सी चेंज आती है, देन क्या होगा, तो आप ये देखेंगे कि अच्छा ये तो मैं वो लड़की है जिससे मैं बहुत प्यार करता हूँ, या वो लड़का है जिससे मैं बहुत प्यार करती हूँ। तो क्या होगा, आप फिर उसको जो है आपके अंदर जो है वो मोहब्बत के जज्बात, मोहब्बत का इमोशन, फीलिंग्स जो है वो आना शुरू हो जाएगी on the basis of those particular physical changes. जब आप उस फिजिकल चेंजेस को एवेलुएट करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे, तो उस एवेलुएशन के नतीजे में आपका इमोशन जो है वो क्रिएट होगा। Got my point? सबसे पहले क्या होगा, इवेंट या सिचुएशन, उसके नतीजे में आ जाएंगी फिजिकल चेंजेस, फिर आप उन फिजिकल चेंजेस को एवेलुएट करेंगे कि ये क्यों हुआ, कौन सा वाकया हुआ था जिसकी वजह से ये फिजिकल चेंजेस आई, उस वाकये की एवेलुएशन के तौर पर फिर जो है उसके नतीजे में आपके इमोशन जो है वो क्रिएट होंगे। This is Schachter Singer theory. उसके पहले जो है हमने Cannon Bard theory पढ़ चुके हैं, James Lang theory पढ़ चुके हैं। अब ये नेक्स्ट जो है वो हम इंशाल्लाह कॉग्निटिव अप्रेजल थ्योरी को पढ़ेंगे। ये मेरे पास एक बुक है जो मैं खुद राइट डाउन कर रहा हूँ, आपको इंशाल्लाह ताला इस ये बुक पढ़ के बड़ा मजा आएगा आपको, क्योंकि मैंने हर दर्जा कोशिश की है कि इसको बहुत आसान अल्फाज में जो है वो मैं इसको लिखने की कोशिश करूं ताकि हर बंदा जो है वो इससे फायदा हासिल कर सके। इंशाल्लाह ये जुलाई तक जो है ये किताब इंशाल्लाह होपफुली मुझे अल्लाह के घर में पूरा यकीन है कि ये जो है वो मार्केट में आ जाएंगी। डेफिनेटली इसको परचेज कीजिएगा, चूंकि आपके पैसे जाया नहीं होंगे, बल्कि आप इंशाल्लाह मुझे दुआएं ही देंगे ये किताब पढ़कर। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।